मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू के प्रधान सलाहकार मीडिया नरेश चौहान ने प्रदेश सरकार द्वारा डीजल पर वैट बढ़ाने के सरकार के फैसले का बचाव किया है। नरेश चौहान ने इस मुद्दे पर विपक्ष द्वारा किए जा रहे हो हल्ले पर कहा कि भाजपा सत्ता खोले की बौखलाहट छोड़कर संयम बरते। उन्होंने कहा कि पूर्व भाजपा सरकार के कार्यकाल में प्रदेश में महँगाई में भारी वृद्धि हुई। उन्होंने कहा कि भाजपा सरकार ने ईंधन और खाद्य पदार्थों की दरों में वृद्धि कर जनता को परेशान परेशान करने के नए रिकॉर्ड कायम किए। उन्होंने कहा कि हिमाचल में डीजल के दाम पड़ोसी राज्यों की तुलना में सबसे कम है और भाजपा नेता विरोध के लिए स्तरहीन राजनीति कर रहे हैं ताकि अपना अस्तित्व कायम रख सके। नरेश चौहान ने प्रदेश की कांग्रेस सरकार को जनहितैषी सरकार करार दिया। उन्होंने कहा कि सरकार जन कल्याण और सामाजिक सरोकार पर विशेष ध्यान दे रही है। उन्होंने कहा कि पूर्व भाजपा सरकार की नीति और नीयत से तंग आकर ही जनता ने उन्हें घर का रास्ता दिखाया है। नरेश चौहान ने कहा कि भाजपा नेता सिर्फ सुर्खियाँ बटोरने के लिए अनाप शनाप बयानबाजी कर रहे हैं।